थे प्रॉलम सॉलिंग के सीरीज में हम लोग मैट्रिक्स का रोटेशन डिसकस करें और लास्ट अंपर मैट्रिक्स 90 डिग्री रोटेट किया था क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपने इस लेक्ट्ट्र पो देखने से पहले वो लेक्ट्ट देख लिया है आप हम वो थी क्रॉस फोर साइस की मैट्रिक्स है जो आप इसको 90 डिग्री रोटेट करेंगे तो क्या होगा 90 डिग्री रोटेट करने वादम इसका आउट्कम लिख करते हैं इसके बाद जो आपकी अट्रिक्स ऑप्टेन होगी वह होगी ट्वेल्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् एट फोर दें 117 3 10 6 2 और नाइन फाइव वन यह मेरी मैट्रिक्स अप्टेन होती है एक काम करते हैं कि इस जी जो गिवन मेट्रिक्स हमारी है उसको एनलाइज करने की कोशिश करते हैं जिससे कि हम आइडिफाई कर पाएं कि कैसे हम इसको चैंज करेंगे एक तरीका तो इस फिर से रोटेट करते हैं दो बार में करेंगे तो हम 180 डिग्री का जो रोटेशन है वो अप्रें कर पाएंगे अगर हमें थोड़ा सा शॉर्टकट अप्लाई करना है तो उसके लिए हम एन एनलेसिस एक बार फिर से कर लेते हैं जो हमारी गिवन मैट्रिक्स है और जो आपकी मैट्रिक्स ऑप्टेन होगी 4321 इसके बाद आप जो सेकंड रो उसके ऐलेमेंट्स को एक्षेंज कर दीजे या फिर आप रिवर्स कर दीजे रिवर्स करेंगे तो आंसर आएगा आपका एट सेवन फाइव सिक्स एक बार इसको कॉलम वाइज भी रोटेट करेंगे तो यह कॉलम हो जाएगा हमारा ट्वेल एट फोर देन नेक्स कॉलम जो हमारा है आपको सबसे पहले क्या करना है कि रिवर्स फिर आपको सबसे पहले क्या करना है कि रोवाइज रोटेट करेंगए एंड लेन उसके बारते कॉलम वाइज रॉटेट करेंगे इससे आपको वनेटी डिगरी रुटेटेट मैट्रिक्स बिल जाएगी पाई रिएस को करके देखते हैं तो सबसे पहले बात तो हमें ट्रांसपोस में इस पेस में नहीं चाहिए तो में इसको रोटेट करने जारा हूँ रोवाइस रोटेट करूंगा तो मुझे टोटल नम्बर आफ रोज आर है और रोज के लिए मुझे हर रो में जाके एक बार स्वाफिंग करने हैं इसके लिए लिएक लेना है इसके बार मुझे क्या करना है और एक राइट लेते हैं और राइट को मैं एन माइनस वन से डिनोट कर रहा हूं जहां पर नमर फॉलम सी है तो लास्ट कॉलम हमारा सी माइनस वन होगा इसके बाद पर जब तक जब तक मेरा लेप्ट इस लेस थैन राइट यह तुपोइंट अप्रोच का यूज करते हम करेंगे किनी के लिए हूं से फंग्शन में दो वैलू को पास करेंगे एक मेत्रिक्सका आययत रोका लेफ्ट और उक्षचेंज करने के बार लेफट को आगे बढ़ाएं है है और राइट को पीछे करना कि इस तरह से हमने रोवाइस रोडेशन करदी चल्वाइस हमने लिए इतना करने के लिए कि लिए अगर कि लिए में जाना है लेस्टैनसी लेफ पीजगर हम एना अपर लह से हैं टॉप और राइट की जगर लुटायों जों स्कुछ इसके बाद जब आइस वरी पहले कॉलम के फर्स्ट रोगे अलमेंट को मिठलब की टॉप कॉलम के इंडेक्स तन्वर आई एलमेंट को या कॉलम आई के एलमेंट को एक्सचेंज करना है दाउन रोगे इसके बाद हमने टॉप प्लस प्लस कर दिया और डाउन माइनस माइनस कर दिया और यह तब अब तक किया जब तक की प्रॉप इसके बाद हमने एक अलमेंट को डिस्प्रे करना है जिस पेकादगे लिए पहले वाइस को एंडेम और जो कोलम वाइस और जो करना है उसमें को कर दिया मैट्रक्स को पाभल कर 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 देखते हैं इसको इंटेजर टिकले देजे यहां के दी इंटेजर मान लिटे की मेरे पस पिंग रोस और चार कॉलम वाली इत मैक्रिक्स है वन टू थी पूर फाइट से लिट और नाइन इन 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 वाइन आप चेक कर सकते हैं कि दो बर आपने जब रोटेट किया होगा नाइन टी डिगरी ऐसा ही आरे आया होगा आप उसको विजुलाइज करके देख सकते हैं है अभी हम लोगोंने 90 degree rotate किया है sorry 180 degree rotate किया है अपने matrix को clockwise similarly हम rotate कर सकते हैं anti-clockwise 180 degree and I'll leave that on you to decide क्योंकि हमने 90 degree clockwise 90 degree anti-clockwise, 180 degree clockwise decide कलिया है आप एक लोजिक खुद से बनाएं 180 degree anti-clockwise rotate करने किया thanks for watching this video